नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको दीपावली के दिन सुनने जाने वाली संपूर्ण कहानियां एक साथ सुनाने जा रही हूं। तो चलो कथा शुरू करते हैं। लक्ष्मी माता की कथा। कार की कथा। किसी गांव में एक साहूकार रहता था। उसकी बेटी हर दिन पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाने के लिए जाती थी। जिस पीपल के पेड़ पर वह जल चढ़ाती थी, उस पेड़ पर मां लक्ष्मी जी वास करती थीं। एक दिन लक्ष्मी जी ने साहूकार की बेटी से कहा कि क्या आप मेरी सहेली बनोगी? लड़की ने उत्तर में कहा कि मैं आपको अपने पिता से पूछकर बताऊंगी। घर आकर साहूकार की बेटी ने अपने पिता को पूरी बात बताई। बेटी की बात सुनकर साहूकार ने कहा, ठीक है बेटी, तुम उनसे मित्रता कर लो। दूसरे दिन साहूकार की बेटी ने लक्ष्मी जी को अपनी सहेली बना लिया। इस प्रकार दोनों की बात शुरू हो गई और उनकी मित्रता गहरी होती चली गई। एक दिन लक्ष्मी जी अपनी सहेली को अपने घर ले आईं। लक्ष्मी जी ने अपने घर में अपनी सखी का खूब आदर किया। उसे सोने की थाली में पकवान परोसे और सोने की चौकी पर ही भोजन कराया। साथ ही जाते समय लक्ष्मी जी ने उसे दुशाला भी भेंट की। जब साहूकार की बेटी अपने घर लौटने लगी तो लक्ष्मी जी ने उससे पूछा कि वह उन्हें कब अपने घर बुलाएगी। साहूकार की बेटी ने लक्ष्मी जी को अपने घर बुला लिया, लेकिन आर्थिक स्थिति ठीक न होने के कारण वह इस असमंजस में थी कि क्या वह अपनी सखी का स्वागत अच्छे से कर पाएगी। साहूकार अपनी बेटी की मनोदशा को समझ गया। उसने बेटी को समझाते हुए कहा कि बेटी, तुम परेशान मत हो और तुरंत घर की साफ सफाई कर चौका मिट्टी से लीप दो। साथ ही तुम लक्ष्मी जी के नाम पर चार बत्ती वाला दिया भी जला दो। उसी समय संयोगवश एक चील साहूकार के घर के ऊपर से गुजरी और एक नौलखा हार उनके घर में गिराकर चली गई। जब साहूकार की बेटी को यह हार मिला तो उसने उसे बेच दिया और उससे मिलने वाले धन से भोजन की तैयारियों में लग गई। थोड़ी ही देर बाद जब मां लक्ष्मी भगवान गणेश के साथ साहूकार के घर आईं तो उसकी बेटी और अपनी सखी द्वारा किए गए प्रबंधों और निष्ठा से अत्यंत प्रसन्न हो गईं। इसके बाद उन्होंने साहूकार और उसकी बेटी पर अपार कृपा बरसाई और फिर वहां से चली गई। लक्ष्मी जी के जाने के बाद भी उनके घर में फिर कभी भी किसी चीज की कमी नहीं हुई। हे मां लक्ष्मी, जैसे आप साहूकार और उसकी बेटी पर प्रसन्न हुई, वैसे ही हम पर भी प्रसन्न होकर अपनी कृपा बरसाना। इल्ली और घुन था। इल्ली बोली, आओ घुन कार्तिक स्नान करे। घुन बोला, तू ही कार्तिक स्नान कर ले, मैं तो नहीं करूंगा। घुन की बात सुनकर इल्ली तो राजा की लड़की के पल्ले से लगकर कार्तिक स्नान कर लेती, लेकिन घुन ने इल्ली के कहने से कार्तिक स्नान नहीं किया।
कुछ दिनों बाद दोनों मर गए। बाद में इल्ली ने कार्तिक स्नान के पुण्य के कारण राजा के घर जन्म लिया और घुन राजा के घर मेंढा बन गया। राजा ने अपनी बेटी का विवाह कर दिया। बेटी ससुराल जाने लगी तो उसने अपनी पालकी रुकवा दी। तो राजा ने पूछा, क्या हुआ बेटी? तो लड़की बोली, पिताजी मुझे ये मेंढा चाहिए। तब राजा बोला, बेटी तूने ये क्या मांगा? मांगना था तो धन दौलत ले ले, पर तू इसका क्या करेगी? लेकिन लड़की नहीं मानी और बोली, नहीं मुझे तो यही चाहिए। मेढ़े को रथ से बांध दिया गया। महल में पहुंचने पर मेढ़े को महल के नीचे बांध दिया गया। जब लड़की नीचे उतरती तो मेढ़ा कहता, मुझे पानी पिला दे। तब लड़की ने कहा, मैंने पहले ही कहा था कार्तिक स्नान कर ले, पर तब तूने कहा था मैं तो बाजरा खाऊंगा और ठंडा ठंडा पानी पीऊंगा। लड़की और मेढ़े को बात करते हुए उसकी देवरानी जेठानी सुन लेती हैं। वह दोनों अपने देवर के पास गई और बोली कि ये तुम किस जादूगरनी को ब्याह कर लाए हो? ये तो जानवरों से बात करती है। अपनी भाभियों की बात सुनकर लड़का बोला कि मैं जब अपने कानों से सुनूंगा और आंखों से देखूंगा तभी मानूंगा। अगले दिन वह सीढ़ी पर छिपकर बैठ गया। उसकी पत्नी आई और मेढ़े ने उससे फिर वही बात कही जिस पर रानी ने भी वही जवाब दिया। यह सब देख वह राजकुमार तलवार निकालकर सामने आया और बोला कि तुम जानवरों से कैसे बात कर सकती हो? बताओ कि तुम कौन हो? उसकी पत्नी ने उससे बहुत कहा कि औरत का भेद नहीं खोलना चाहिए, लेकिन वह नहीं माना और बोला, मुझे सब जानना है। राजकुमार की जिद के आगे उसकी पत्नी हार गई और उसने पिछले जन्म की सारी बात उसे बता दी कि वह पिछले जन्म में इल्ली थी और यह मेढ़ा घुन था। इससे मैंने कार्तिक नहाने को कहा, लेकिन इसने मना कर दिया, जिसके परिणाम स्वरूप यह इस जन्म में मेंढा बन गया और मैं राजा की बेटी के पल्ले से लगकर लेती थी, जिसकी वजह से मैं राजकुमारी के रूप में पैदा हुई। इसलिए मैं तो इससे पिछले जन्म की बात कर रही थी। सारी बात सुनकर राजकुमार बोला, क्या कार्तिक स्नान का इतना पुण्य मिलता है? रानी ने कहा कि हाँ, बहुत पुण्य मिलता है। अपनी पत्नी की सारी बातें सुनकर राजकुमार ने कहा कि यदि कार्तिक स्नान का इतना पुण्य मिलता है, तब तो हम दोनों जोड़े से कार्तिक स्नान करेंगे और दान पुण्य भी करेंगे, ताकि आने वाले समय में हम सुखपूर्वक रह सकें। दोनों ने जब जोड़े से स्नान किया तो उनके पास काफी धन हो गया। हे कार्तिक महाराज, जैसा आपने इल्ली को फल दिया वैसा ही सभी को देना। कहानी कहने सुनने वाले, हुंकारा भरने वाले सभी पर अपनी कृपा बनाए रखना। जाट भाट की कहानी। किसी गांव में एक भाट व एक जाट रहता था। दोनों में घनिष्ठ मित्रता थी। एक बार जाट अपनी बहन के घर जाने को तैयार हुआ तो भाट अपनी ससुराल जाने को तैयार हुआ। दोनों साथ चल पड़े तो रास्ते में रुककर एक कुएं की मुंहडेर पर बैठ गए। जाट ने भाट से कहा कि नगर बसेरा कर लेते हैं। इस पर भाट बोला कि तू ही नगर बसेरा कर ले, मैं तो अपनी ससुराल जा रहा हूँ, वहां खूब खातिर होगी मेरी, तू कर ले नगर बसेरा।
जाट वहीं कुएं के पास बैठ पानी की घंटी और चावल का दाना लेकर नगर बसेरा करने लगा। नगर बसेरा करने के साथ जाट कहने लगा कि नगर बसेरा जो करे सो मल धोवे पांव, ताता मांडा तापसी देगी मेरी माँ। माँ देगी मावसी, देगी द्वारका का वास, मीठा मीठा घास वृंदावन का वास, पांच कुल्ठी छठी रास। मेरा जिबड़ो श्री कृष्ण के पास, डालुओं पानी हो जाए घी, झट से निकल जाए मेरा जी। यह सब कर करा के वह जाट बहन के पास चल पड़ा। जाट की बहन ने भाई के आने पर उसकी खातिर की, घी बूरा के साथ भाई को जिमाया। दोनों ने बैठकर ढेर सारी बातें की। इधर भाट अपने ससुराल पहुंचा तो वहां आग लगी हुई थी। आग बुझाने वह भी लग गया, जिसमें हाथ मुंह भी काले हो गए और खुद भी थोड़ा झुलस गया। न रोटी पानी के लिए ही किसी ने पूछा। एक पड़ोसन आई तो उसने भाट की सास को कहा कि जमाई आया है, जरा उसकी आवभगत कर लो। बुढ़िया बोली कि सब कुछ तो जल गया है, अब कहाँ से आवभगत करूं। तब पड़ोसन ने ही भाट को एक रोटी के साथ छाछ दी। उसने वहीं खाकर गुजारा किया। शाम को दोनों फिर घर की ओर चल पड़े और रास्ते में मिल गए और एक दूसरे का हाल पूछा। भाट बोला कि मेरी ससुराल में तो आग लगी हुई थी, आग बुझाते मैं खुद काला हो गया हूं, न रोटी मिली न पानी। जाट बोला कि मेरी तो बहुत खातिर हुई। फिर बोला कि मैंने कहा था ना कि नगर बसेरा कर ले, आ अब कर ले, लेकिन भाट ने फिर मना कर दिया। कहने लगा कि तेरी मावसी है, पता नहीं रोटी दे या ना दे, तेरी तो माँ है, दही की धुंचली, चूरमा का पेड़ा धरा पाएगा। भाट ने फिर नगर बसेरा नहीं किया, जाट ने कर लिया। नगर बसेरा जो करे सो मल धोवे पांव, ताता मांडा तापसी देगी मेरी माँ। माँ देगी मावसी, देगी द्वारका का वास, मीठा मीठा घास वृंदावन का वास, पांच कुल्ठी छठी रास। मेरा जिबड़ो श्री कृष्ण के पास, डालूं पानी हो जाए घी, झट से निकल जाए मेरा जी। करके वह चल पड़ा। घर पहुंचते ही जाट की मावसी ने बहुत लाड़ प्यार किया। उधर भाट घर गया तो उसकी भैंस खो गई थी। बाप एक लाठी रखे तो दूसरी उठाए और कहने लगा कि ससुराल गया तो आग लगा दी, अब यहाँ आया तो भैंस खो दी। बाप ने कहा कि पहले भैंस लेकर आ, तभी रोटी पानी मिलेगा। सारा दिन भाट भैंस ढूंढता रहा, लेकिन उसे भैंस नहीं मिली। जाट और भाट की मुलाकात फिर से बाजार में हो गई। जाट ने भाट के हालचाल पूछे तो भाट बोला कि आते ही भैंस खो गई, बस उसी दिन से भैंस ढूंढ रहा हूँ, रोटियों का तो पूछो ही मत। जाट ने कहा कि मैंने तो पहले ही कहा था कि नगर बसेरा कर ले। जाट की बात सुनकर भाट बोला कि तेरे नगर बसेरे में इतनी ताकत है तो चल अब कर लेते हैं। दोनों ने बैठकर नगर बसेरा किया। नगर बसेरा जो करे सोमल धोवे पांव, ताता मांडा तापसी देगी मेरी माँ, माँ देगी मावसी, देगी द्वारका का वास, मीठा मीठा घास वृंदावन का वास, पांच कुल्ठी छठी रास। मेरा जिबड़ो श्री कृष्ण के पास, डालूं पानी हो जाए घी, झट से निकल जाए मेरा जी। दोनों के नगर बसेरा करने पर भाट जैसे ही आगे बढ़ा तो उसकी खोई भैंस मिल गई, जिसे लेकर घर पहुंचा।
घर पहुंचते ही मां ने कहा कि लड़के को आते ही घर से निकाल दिया। सारे दिन से यह भूखा प्यासा भटक खिलाए रहा है। यह कहकर उसकी मां ने उसको खूब खिलाया पिलाया। इस घटना के बाद सारे नगर में ढिंढोरा पिटवाया गया कि कार्तिक में सब कोई अपने पीहर या सासरे आते जाते नगर बसेरा करें। जैसे भाट को नगर बसेरा करने का फल मिला, वैसा ही हर किसी को मिले। गंगा जमुना की कहानी। प्राचीन समय में एक गांव था जिसमें दो बहनें रहा करती थीं। एक बहन का नाम गंगा था तो दूसरी बहन का नाम जमुना था। एक बार दोनों बहनें एक साहूकार के खेत से गुजर रही थीं तो जमुना ने बारह दाने जौ के तोड़ लिए, जिसे देख गंगा बोली कि तुझे तो ग्रहण लग गया, तूने चोरी की है। इस पर जमुना बोली कि अब मेरा ग्रहण कैसे धुलेगा। गंगा ने कहा कि तुझे बारह साल तक साहूकार के यहाँ नौकरी करनी पड़ेगी, तभी तेरा पाप धुलेगा और ग्रहण से मुक्ति मिलेगी। जमुना साहूकार के यहाँ नौकरी के लिए जाती है और अपने लिए काम मांगती है। साहूकार उसे काम पर रख लेता है, लेकिन काम करने से पहले जमुना उसे कहती है कि मैं सारे काम करूंगी, लेकिन चार काम नहीं करूंगी। झूठे बर्तन नहीं मांजूंगी, झाड़ू नहीं लगाऊंगी, बिस्तर नहीं बिछाऊंगी और दिया नहीं जलाऊंगी। बारह साल के बाद कुंभ का मेला लगा तो साहूकारनी भी कुंभ नहाने जाने लगी। जमुना ने उसे जाते देख कहा कि कुंभ के मेले में मेरी बहन गंगा मिलेगी, यह सोने का टका दे देना, इससे वह अपने हाथों में सुंदर चूड़ियां पहन लेगी। साहूकारनी ने कुंभ के मेले में गंगा को वह सोने का टका दे दिया। गंगा ने उनसे वह टका लेते हुए कहा कि मेरी बहन को कहना कि उसके बारह वर्ष पूरे हो गए हैं, अब वह यहाँ वापस आ जाए। साहूकार व साहूकारनी वापस घर आए, तब जमुना मटके में पानी भर रही थी। दोनों जमुना से बोले कि हमने सोने का वह टका तेरी बहन गंगा को दे दिया था और उसने कहा है कि तेरे बारह वर्ष पूरे हो गए हैं, इसलिए अब तुम वापस जाओ। यह समाचार सुनते ही जमुना सहस्र धारा में बदल गई और बहने लगी। जमुना जी का यह रूप देख साहूकार व साहूकारनी परेशान हो गए कि हमारे घर में जमुना माता ने काम किया, हमें तो अब ग्रहण लग गया है, हम ये ग्रहण कैसे उतारेंगे। जमुना भागकर गंगा माता के पास चली गई। गंगा ने जमुना से पूछा कि तुम साहूकार साहूकारनी से कुछ कहकर आई हो या ऐसे ही बिना बताए आ गई। तब जमुना बोली कि मैं तो कुछ भी बताकर नहीं आई हूं। गंगा ने कहा कि जा उन्हें धीरज दे आ, नहीं तो उन्हें जीवन भर असंतोष ही रहेगा। कारनी को सपने में दर्शन दिए और कहा कि तुम दोनों उलटे माथे क्यों पड़े हो, जाओ उठकर खाओ पियो। तब दोनों बोले कि हम कैसे उठे, हमें तो ग्रहण लगा है क्योंकि हमने उलटे सीधे और पता नहीं कितने नीच कार्य आपसे कराए हैं। तब जमुना जी बोली कि तुम्हें ग्रहण नहीं लगा है, ग्रहण तो मुझे लगा था कि मैंने तुम्हारे खेत से बारह दाने जौ के चुराए थे। मैं तो अपना ग्रहण उतारने तुम्हारे घर आई थी। मेरा ग्रहण तुम्हारे घर में बारह वर्ष तक रहने से उतर गया है और मेरी मुक्ति हो गई है।
जमुना जी ने कहा कि तुम्हें कोई ग्रहण नहीं लगा है, उलटे मेरे बारह वर्ष तक यहाँ रहने से तुम्हारी भी मुक्ति हो गई है। यह कहकर जमुना जी स्वप्न से चली गई। दोनों उठकर देखते हैं कि उनके घर में पहले से भी अधिक धन हो गया है। हे जमुना माता, जैसे आपने साहूकार व साहूकारनी की मुक्ति कराई, वैसे ही आप अपने सभी भक्तों की करना। पीपल पथवारी की कहानी। एक बुढ़िया थी। उसने अपनी बहू से कहा, तू दूध दही बेच के आ। वह बेचने गई तो रास्ते में औरतें पीपल पथवारी सींच रही थीं। उनको सींचता देखकर बहू ने पूछा कि तुम ये क्या कर रही हो? औरतें बोली कि हम पीपल पथवारी सींच रहे हैं, इससे अन्न और धन होता है, बारह वर्ष का बिछुड़ा हुआ पति मिल जाता है। बहू बोली, ऐसी बात है तो तुम पानी से सींचती हो तो मैं दूध से सींचूंगी। गुजरी बहू रोजाना दूध दही बेचने नहीं जाती, वह रोजाना दूध को पीपल में और दही पथवारी में सींचती। सास दूध दही का दाम मांगती तो कह देती, महीना पूरा हो जाने पर लाकर दूंगी। कार्तिक का महीना पूरा हो गया। पूर्णिमा के दिन बहू पीपल पथवारी के पास जाकर बैठ गई। पथवारी ने पूछा, तुम मेरे पास क्यों बैठ गई? बहू बोली कि सासू दूध दही का दाम मांगेगी। पीपल पथवारी बोली कि मेरे पास क्या दाम रखा है, ये भरा डींडा पान पतूरा, इसको ले जा। ने वहीं ले जाकर कोठरी में रख दिया और डर के मारे कपड़ा को ओढ़कर सो गई। सासू बोली, पैसे ले आई बहू? बहू बोली, कोठरी में रखे हैं। सासू ने कोठरी खोल के देखी तो देखा हीरा मोती जगमगा रहे हैं। सासू बोली, बहू इतना धन कहाँ से लाई? बहू ने आकर देखा तो सच्ची में ही धन भरा हुआ है। बहू ने सास को सारी बात बता दी। सास ने कहा, अब की कार्तिक में मैं भी पथवारी सींचूंगी। कार्तिक आया। सास दूध दही तो बेच आती, हांडी धोकर पीपल पटवारी में चढ़ा देती। आकर बहू से कहती, मेरे से दाम मांग। वह कहती, सासू जी कोई बहू भी दाम मांगती है। मगर सासू कहती, तू मांग। बहू बोली, सासू जी पैसे ले आओ। तो सास पीपल पथवारी के पास जाकर बैठ गई। पीपल पथवारी ने सास को पान पतूरा भरा डींडा दे दिया। उसने ले जाकर कोठरी में रख दिया। बहू ने खोलकर देखा तो उसमें कीड़े मकोड़े बिलबिला रहे हैं। बहू ने कहा, सासू जी ये क्या? सास ने आकर देखा और बोलने लगी, पीपल पथवारी बड़ी दोगली पटपीटन है, इसको तो धन दिया, मुझको कीड़ा मकोड़ा दिया। तब सब कोई बोलने लगे कि बहू तो सत की भूखी सींची थी, तुम धन की भूखी। हे पथवारी माता, जैसा बहू को दिया वैसा सबको देना, जैसा सास को दिया वैसा किसी को ना देना।
बोलो पथवारी माता की जय। तो इस प्रकार हमारी पीपल पथवारी सींचने की कहानी संपन्न।
एक समय की बात है, किसी नगर में एक सेठ और सेठानी रहते थे। सेठानी ने पीपल को सींचने और दिया जलाने का नियम ले रखा था। सेठानी जी बहुत धार्मिक प्रवृत्ति की थी, परंतु सेठ और सेठानी जी को एक दुख था कि उनके कोई संतान नहीं थी। इस बात से सारा गांव उन्हें हटास देता था। एक बार सेठानी जी ने एक तरकीब सोची। उन्होंने एक तिहाई को बुलवाकर उसे नौलखा हार का लालच दिया और उससे कहा कि नौ महीने बाद गांव में जिस किसी के भी बालक पैदा हो उसे एक बार मेरे घर लाकर भुला देना और सबको उसके रोने की आवाज़ सुना देना। अब सेठानी जी सेठ जी से कह देती हैं कि वह पेट से है ना, वे महीने में एक दिन दाई ने किसी के यहाँ से एक बच्चा लाकर सेठानी के घर में रुला दिया और सबको कह दिया कि सेठानी के बेटा हुआ है। बच्चे के जन्म के सवा महीने होने पर सेठानी ने जलवा पूजन का कार्यक्रम रखा और उसमें बच्चे के स्थान पर कटार रख दी। जब सब अपने बच्चे को दिखाने को कहा तो सेठानी ने कहा कि कुंवर को नजर ना लग जाए, इसलिए मैं इसे बाहर नहीं निकाल लूंगी। देखते ही देखते छह वर्ष बीत जाते हैं, पर सेठानी अपने बेटे को किसी को नहीं दिखाती। एक दिन सेठानी जी सेठ जी से बोली, मेरा बेटा पढ़ने के लिए काशी जाएगा। सेठ जी ने अपने इंतजाम करवा दिए। अब सेठानी अपने बेटे को काशी भेज देती है और यह बात सबको बता दी जाती है। दिन बीते जाते हैं और सेठानी का बेटा सोलह वर्ष का हो जाता है। एक दिन सेठानी कैंची से कहती है, मुझे मेरे बेटे का विवाह करना है, आप एक सुंदर और सुशील कन्या ढूंढो। तब सेठ जी कहते हैं, जिस बेटे को आज तक मैंने नहीं देखा उसकी शादी कैसे होगी? तब सेठानी जी कहती हैं, आप कन्या ढूंढो, मेरा बेटा आ जाएगा। सेठ जी कन्या की तलाश में निकल जाते हैं। चलते चलते वह एक गांव में पहुंचते हैं जहां कुछ लड़कियां खेल रही थीं। शाम को जब सभी लड़कियां अपने घर जाने लगी तो उनमें से एक लड़की जो सिर जी को सुशील है और सुंदर लगी, वह उसके पीछे पीछे चल दिए। उसके घर जाकर उसके पिताजी से शादी की बात कर शादी पक्की कर दी। शादी की रस्म शुरू हुई। सगाई में सेठानी बहाना बना देती है कि अभी बेटा काशी से नहीं आया, इसलिए मेरे बेटे की कटार की सगाई की रस्म कर दो। इसी प्रकार शादी में भी सेठानी कटार के साथ कन्या का विवाह कर देती है। अब नई बहू ससुराल में आ जाती है। जब रोज के तरह सेठानी जी सुबह मंदिर जाने लगती है तो वह को सात वोटरों की चाबी देखिए जाती है और कहती है, वह यह सात कोठियों की चाबी है, तो इनमें से रोज एक कोठरी खोलना, लेकिन सातवीं कोठरी मत खोलना। बहू कहती है, ठीक है। अब जैसे ही सेठानी जी मंदिर जाती हैं, बहू पहले दिन जाकर पहले कोठरी खोलती है तो उसमें बहुत सारे रेशमी और सुंदर सुंदर कपड़े रखे देखती है। बहू उन कपड़ों को पहन पहन कर देखती है और खूब खुश होती है।
दूसरे दिन जब वह दूसरी कोठरी खोलती है तो उसमें बहुत सारे गहने होते हैं। बहू उन सभी को पहन पहन कर देखती है। तीसरे दिन बहू दूसरा कमरा खोलती है और चौथे दिन चौथा, ऐसे ही करते करते हुए छह कमरे खोलकर सात कोठरों की चाबी। लेकिन सातवें दिन वह सातवां कमरा नहीं खोलती। जैसे ही सेठानी जी मंदिर जाती है, बहू अपने दरवाजे पर आकर खड़ी हो जाती है। तब पड़ोसन उससे कहती है, क्यों नहीं बहू, अभी तेरा पति काशी वापस नहीं आया? तो वह कहती है, नहीं, अभी वह काशी से वापस नहीं आए। तो पड़ोसन कहती है, वह कभी काशी से आएगा भी नहीं, हम में से किसी ने भी आज तक उसे नहीं देखा। हमने तो क्या, आज तक सेठ जी ने भी अपने बेटे को नहीं देखा। तब बहू विचलित हो जाती है और जाकर सातवें कमरे का दरवाज़ा खोलती है तो देखती है कि सातवें कमरे में, क्यों नहीं बहू, अभी तेरा पति काशी वापस नहीं आया? तो वह कहती है, नहीं, अभी वह काशी से वापस नहीं आए। तो पड़ोसन कहती है, वह कभी काशी से आएगा भी नहीं, हम में से किसी ने भी आज तक उसे नहीं देखा। हमने तो क्या, आज तक सेठ जी ने भी अपने बेटे को नहीं देखा। तब बहू विचलित हो जाती है और जाकर सातवें कमरे का दरवाज़ा खोलती है तो देखती है कि सातवें कमरे में एक मंदिर और पीपल का पेड़ होता है। बहुत सोचती है घर में, इतना सुंदर मंदिर और पीपल का पेड़ है तो माताजी किसी और मंदिर क्यों जाती हैं? वह सातवें कमरे के पीपल के पेड़ और मंदिर के पास जाकर बैठ जाती है। थोड़ी देर बाद उस पीपल के पेड़ में से सत्रह से अठारह वर्ष का युवक बाहर आता है। बहू उसे देखकर हंसती है। आप कौन है? तो वह कहता है, मैं तुम्हारा पति हूँ। बहू बोली, आप तो काशी पढ़ने गए थे, आप कब आए? तब कुंवर बोला, बस अभी पर तो माँ को मत बताना। बहू ने अपने पति को आज तक नहीं देखा था, इसलिए उसे अपना पति मानकर वह उसके साथ बातें करने लगती है। अब यह रोज का नियम हो जाता है। जैसे ही सास मंदिर जाती, बहुत सातवें कमरे में सास और बहू दोनों निश्चिंत हो जाती हैं। सातवें महीने में बहू के गोद भराई की रस्म रखी जाती है, तब सारा गांव सेठ जी के यहाँ आता है। जब बहू को बाहर लाकर बिठाया जाता है तो थोड़ी ही देर में एक सत्रह से अठारह वर्ष का बहुत सुंदर कुंवर बहू के पास आकर बैठ जाता है। उसे देखकर सभी मेहमान चौंक जाते हैं कि गांव की औरतें कहती हैं, अरे इतना सुंदर कौन है? इसीलिए सेठानी ने आज तक इसको छुपा कर रखा था। कार्यक्रम के बाद जब सभी गांव वाले चले जाते हैं तो वह घर वापस जाने लगता है। तब सेठानी और बहू अब दोनों उसका हाथ पकड़ लेती है और कहती हैं और कहती है, अब हम तुम्हें कहीं नहीं जाने देंगे। तब उस पीपल के वृक्ष से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी प्रकट होते हैं और सेठानी से कहते हैं, सेठानी, यह तेरे जीवन भर के पीपल को सींचने और दिया जलाने का प्रताप है। तुझे हम यह कुंवर दे रहे हैं। यह बात सुनकर सेठानी और बहू दोनों हाथ जोड़कर खड़ी हो जाती हैं।
हे भगवान विष्णु, जैसे सेठानी के गोद भरी, ऐसे ही इस कहानी को कहता न और हुंकार भरते सब पर कृपा करना। जय श्री हरि विष्णु।
लपसी तपसी की कथा। लपसी और तपसी की कथा इस प्रकार है। एक समय की बात है, लपसी तपसी नाम के दो भाई थे, जिनमें तपसी हमेशा भगवान की तपस्या में लीन रहता था, तो वहीं उसका भाई लपसी प्रत्येक दिन सवा सेर की लापसी बनाकर भगवान को भोग लगाकर फिर भोजन करता था। एक दिन किसी कारण दोनों भाई में लड़ाई हो गई। तपसी का कहना था कि मैं बड़ा हूं और लपसी बोला, मैं बड़ा हूं। दोनों लड़ ही रहे थे, इतने में वहां नारद जी आ गए। नारद जी ने कहा कि आप दोनों क्यों लड़ रहे हो? तब उन दोनों ने अपनी लड़ाई की वजह बताई। दोनों ने नारद जी से पूछा कि आप ही बताइए, हम में से कौन बड़ा है? नारद जी ने कहा, अभी तो मैं जल्दी में हूं, लेकिन इस बारे में आपको जरूर बताऊंगा। इतना कहकर नारद जी चले गए। दूसरे दिन जब नारद जी आए तो उन्होंने एक एक कीमती अंगूठी उन दोनों के आगे रख दी। तपस्वी ने तुरंत ही अंगूठी अपने घुटने के नीचे छिपा ली और सोचने लगा कि अब मुझे खूब धन मिलेगा, जिससे मैं यज्ञ करूंगा और अपने आप ही बड़ा हो जाऊंगा। लपसी ने जब अंगूठी देखी तो वो सोचने लगा कि इसे अगर मैं अपने पास रखूंगा तो कोई भी आकर मेरी गर्दन काट देगा। ऐसा सोचकर लपसी ने वो अंगूठी फेंक दी। फिर नारद जी ने तपस्वी से पूछा कि तेरे घुटने के नीचे क्या है? तपसी ने अपना घुटना उठाया तो वहां अंगूठी निकली। तब नारद कहा कि इतना भजन भाव करने के बाद भी तेरे मन में लालच है, इसलिए तेरे से तो लपसी ही बड़ा है और अब तुम्हें तुम्हारी तपस्या का भी फल नहीं मिलेगा। तपस्वी शर्मिंदा होकर माफी मांगने लगा। तब तपस्वी बोला, नारद देव जी, मेरी ये आदत कैसे छूट गई और मेरा पाप कैसे उतरेगा? इसका कोई उपाय बताएं। तो नारद जी ने कहा कि कार्तिक महीने में जो स्त्रियां कार्तिक व्रत रखेंगी और अगर वे तुझे अपना पुण्य देंगी तभी यह पाप उतरेगा। तपस्वी ने कहा कि कोई स्त्री मुझे अपना फल क्यों देगी? तब नारद जी ने कहा कि अगर कोई गाय और कुत्ते की रोटी नहीं बनाएगा तो फल तुझे मिलेगा। अगर कोई व्यक्ति किसी ब्राह्मण को भोजन कराकर बिना दक्षिणा के ही उसको विदा कर देता तो तुझे उसका फल मिलेगा। यदि कोई साड़ी के साथ ब्लाउज नहीं देगा तो इसका फल तुझ मिलेगा। यदि कोई व्यक्ति दीपक से दीपक लगाएगा तो भी फल तुझे मिलेगा। वहीं अगर कोई तुम्हारी कहानी नहीं सुनेगा तो भी फल तुम्हें मिलेगा। कहते हैं उसी दिन से हर व्रत कथा के साथ लपसी और तपसी की कहानी पढ़ना भी अनिवार्य हो गया। बोलो लपसी तपसी की जय। तो इस प्रकार हमारी लपसी तपसी की कहानी संपन्न हुई। दोस्तों, वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फैमिली ग्रुप में शेयर कर दें, जिससे वहां भी यह कथा सुन लेवे। धन्यवाद।
तुलसी माता की कथा। एक बुढ़िया थी, उसको तुलसी पूजा करने का नित्य का नियम था।
वह प्रतिदिन खाना खाने से पहले पूजा करती थी और उसके बाद खाना खाती थी। वह तुलसी माता से प्रतिदिन प्रार्थना करती थी कि है तुलसी माता, खान खीर का भोजन देना, पाट पीताम्बर का वेश देना, योगियों जैसी मौत देना, स्वर्ग का वास देना, राम लक्ष्मण की कांध देना, सीता जी का चाल चलावा देना। यह सुनकर तुलसी जी सूखे सूखे रह रहे थे। राम लक्ष्मण उधर से निकल रहे थे तो उन्होंने पूछा तुलसी जी से कि आप सूखे सूखे क्यों जा रहे हो? एक बुढ़िया रोज मेरी पूजा करती है और वह मुझसे खाने का लड्डू मांगती है, खेलने को भाई मांगती है, खान खीर का भोजन मांगती है, पाट पीताम्बर का वेश मांगती है, आपकी कांध मांगती है, सीता जी का चाल चलावा मांगती है, स्वर्ग का वास मांगती है, योगिनियों सी मौत मांगती है। बाकी सब तो मैं दे दूं, पर आपकी कांध कहाँ से दूं और सीता जी का चाल चलावा कहाँ से दूं? राम जी और लक्ष्मण जी तुलसी जी से बोले कि आप हरे भरे हो जाओ, सब हो जाएगा। कुछ दिनों बाद बुढ़िया मर गई। लोग इकट्ठे होने लगे, क्यों ले जाने के लिए उसको तैयार करने के उठाने लगे तो वह इतनी भारी हो गई कि उसको लोग उठा नहीं पाए, उसको हिला भी नहीं पा रहे थे। लोग कहने लगे कि बुढ़िया इतनी भारी कैसे हो गई, वह तो देवदर्शन सब करती थी, क्या वह कोई जादू टोना करती थी जो ऐसी भारी हो गई? इतने में राम लक्ष्मण और सीता जी आए। सीता जी ने चाल चलावा किया और राम लक्ष्मण ने कंधा दिया और बूढ़िया तो सदेह वैकुंठ को चली गई। हम भी तुलसी माता जी से ये प्रार्थना करते हैं कि हे तुलसी महारानी, जैसी सदगति उसको दी वैसी सदगति सबको देना। ब्राह्मण की सातवीं बेटी एक ब्राह्मण था। वह प्रतिदिन मंदिर जाता था। वह प्रतिदिन तुलसी माता की पूजा करता था। वह तुलसी माता से प्रतिदिन प्रार्थना करता था कि है तुलसी महारानी, मेरे आनंद करना। तुलसी माता ने सोचा कि यह ब्राह्मण तो बहुत सीधा है और गरीब है और प्रतिदिन मेरी पूजा करता है, मैं इसके कुछ न कुछ करना चाहती हूँ। तो तुलसी महारानी एक कन्या का रूप बनाकर बैठ गए और उस ब्राह्मण को बोला कि ब्राह्मण मैं भी तेरे घर आना चाहती है तो आने दो। ब्राह्मण बोला कि पहले से अपने छह लड़कियां तो है ही, उनकी भी अपने को शादी भी करवानी है। तो इस पर ब्राह्मणी बोली कि अरे ये तो कोई बात नहीं है, अपनी छह लड़कियों की शादी करवाएंगे, वैसे सातवीं की भी करवा देंगे, अपन सातों लड़कियों की शादी साथ में करवा देंगे। अगले दिन जब वह ब्राह्मण मंदिर गया तो उस छोटी कन्या ने पूछा, ब्राह्मण मैं आपके घर आऊं? तो ब्राह्मण बोला कि हाँ चल बेटा चल। उनको वह घर पर लेकर आ गया। तुलसी माता के कन्या के रूप में ब्राह्मण के घर आने से ब्राह्मण के घर बहुत आनंद हो गया।
घर में लक्ष्मी की बारिश हो गई। जब ब्राह्मण सातों कन्याओं की शादी के लिए वर ढूंढने जाने लगे तो उस छोटी कन्या ने कहा कि मेरे तो शालिग्राम जी के मंदिर में जाकर शालिग्राम जी को बोलना कि बारात लेकर आए और मेरी छह बहनों के तुम्हारी इच्छा से वर ढूंढ लेना। तुलसी महारानी की मेहरबानी से उसके तो सब जेवर कपड़ा खाना सब तैयार हो गया और अच्छी धूमधाम से उनकी शादी हो गई और उस ब्राह्मण के तुलसी माता टूटमान हुए। हम भी तुलसी माता जी से यही प्रार्थना करते हैं कि तुलसी माता जैसे आप ब्राह्मण पे टूटमान हुए, वैसे हम पर भी होना।
आए, लक्ष्मण के पुजारी ने नेम लाए और राम बैठू राम, माखन मिश्री राम राम के लिए पर भंडार सबका बेड़ा पार करें, जय श्री राम जय हो। और माता सीता कहती थीं और भगवान श्री राम इसे सुना करते थे। एक दिन भगवान श्री राम को किसी काम के लिए बाहर जाना पड़ गया तो माता सीता कहने लगी, भगवान अब आप बाहर जाएंगे तो मैं अपनी कहानी किसे सुनाऊंगी? तब भगवान राम ने कहा कि कुएं के पास जाकर बैठ जाइए और वहां औरतें पानी भरने आए, उन्हें अपनी कहानी सुनाना। सीता माता वहां जाकर बैठ गई। एक औरत वहां पानी भरने आई। उसने रेशम की साड़ी पहन रखी थी और सोने का घड़ा ले रखा था। उसे देखकर कहते हैं कि बहन, तुम मेरी कहानी सुन लो। वह स्त्री बोली, मैं तुम्हारे लूंगी तो मुझे घर जाने में देर हो जाएगी। और उसने नहीं सुनी और वह चली गई। आगे चलकर उसकी साड़ी फट गई। सोने का घड़ा मिट्टी के घड़े में बदल गया। सास ने देखा तो पूछा कि किस दोषश को अपने घर लेकर आई है। बहू ने कहा कि कुएं पर एक औरत बैठी थी, उसने कहानी सुनने के लिए कहा, लेकिन मैंने नहीं सुनी, जिसका यह फल मिला। बहू की बात सुनकर अगले दिन वही साड़ी और घड़ा लेकर सांस कुएं के गई। वहीं माता सीता बैठी मिली तो माता सीता ने कहा, बहन मेरी कहानी, राम लक्ष्मण ने राम तपस्वी, माखन मिश्री मणियार, सबका बेड़ा पार करें, राम जय राम जय जय राम। वह औरत कहने लगी, बहन कहानी तो बहुत अच्छी लगी। कहानी सुनकर साथ चली गई और उसकी साड़ी फिर से रेशम की बन गई। मिट्टी का घड़ा फिर से सोने में बदल गया। बहू कहने लगी, सासू माँ आपने यह सब कैसे किया? सास ने कहा कि बहू दोष लगाकर आई थी और मैं अब दोष उतार कर आ रही। बहू ने फिर पूछा कि कुएं वाली स्त्री कौन थी? सास ने कहा, वह माता सीता थी। वह पुराने नया घर में भंडार, लक्ष्मी का वास में आदमी की इच्छा उसे पूरा करने की कहानी मुझे तुम ही सुनो। कहानी शुरू की राम राम जी।
राम राम जी और सुख के पल का उठो राम सा राम सा राम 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 हमारे घर पर सबका बेड़ा पार करें। श्री राम जय राम जय जय राम। कहानी सुनकर तो बहुत अच्छी लगी। अब नहाते धोते और पूजा करने के लिए ने सीता की कहानी कहते हैं। उनके यहाँ पड़ोस की औरतों और बहन, अभी हमने ही पड़ोसन ने कहा कि सुबह उठकर क्या करती, उन्होंने कहा कि सुबह उठकर पूजा करते। फिर माता सीता की नीत नेम की कहानी कहते पड़ोसन ने उनकी बात सुनकर फिर सीता माता की कहानी कहने में क्या, इन आधुनिक कहने से घर में भंडार भर जाते हैं, सारे काम सिद्ध होते, मन की इच्छा पूरी होती। पड़ोसन कहती है, ऐसी कहानी तो मुझे भी सुना दो। फिर वो बोली, तुम भी राम लक्ष्मण की पूजा करने और राम राम तपस्वी जी राम के घर भंडार सबका बेड़ा पार करें। जय श्री राम कहानी कहने लगी। मुझे बहुत अच्छी लगी। अब भी सीता माता की कहानी कहने सीता माता ने पड़ोसन के जैसे आपने भंडार हमारे भीतर है, अपनी सुनने वालों के और कहानी कहने वालों के भी सबके भंडार जाते हैं। सीता माता का आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।